हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट करवा दिया था, क्लास फोर्थ के बच्चों का ग्रामर का फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो चुका है और exercise करानी रह गई थी, तो आज मैं आपकी exercise करवा दे रही हूँ। और आप सभी से मेरा कहना है कि आप सभी इसकी नोट्स बनाते चलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की exercise. देखिए ऑप्शन ए देखेंगे, rewrite the following group of word to make meaningful sentence and put the suitable punctuation mark. यानी कि इसमें जो वर्ड, जो वाक्य दिए गए हैं, पांच वाक्य दिए गए हैं, इनमें हमें क्या देखना है, जो ये वाक्य दिए गए हैं ये रॉन्ग वे में लिखे हैं, हमें इनको रीराइट करके यानी दोबारा लिख के सही क्रम में लिखना होगा, यानी पंचुएशन का यूज करके सही क्रम में लिखना है और पंचुएशन मार्क का यूज़ करना है। यानी जिस तरह से हमने ये चैप्टर पढ़ा है, कौन सा सेंटेंस किस बात सेंटेंस का है, हमने जैसे कि चार प्रकार के सेंटेंस पढ़े थे, तो उनमें से हमें ये देखना है कि ये वाक्य कौन से सेंटेंस का है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट देखिए, yesterday went I market to, तो ये रॉन्ग लिखा है, इसको हम राइट जब करके लिखेंगे I went to market yesterday. अब ये जो हमारा वाक्य है ये किसका है वाक्य, ये हमारा सिंपल वाक्य यानी स्टेटमेंट वाक्य है, स्टेटमेंट सेंटेंस है ये। नेक्स्ट है जो हमारा वो है waiting you for father your is, यानी ये रॉन्ग वे में लिखा है तो हम जब इसको राइट वे में लिखेंगे तो your father is waiting for you, तो ये हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है by lesson heart your learn, तो इसका जो राइट होगा वो होगा learn your lesson by heart. Next है fourth, taken has breakfast who my, तो इसका राइट होगा who has taken my breakfast और क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट है flower beautiful rose the is, तो इसका जब हम राइट बनाएंगे तो हम इसका बनाएंगे the rose is beautiful flower. तो ये जो हमारे हैं वो कैसे हैं वाक्य हैं, ये जो हमारे वाक्य दिए गए हैं ये हमारे चारों सेंटेंस से वाक्य दिए गए हैं जो कि रॉन्ग वे में लिखे हैं और हमें राइट वे में लिखना है। ये वाली exercise मैंने आपकी कंप्लीट करा दी है। आप नेक्स्ट exercise देखते हैं। B, read the following sentence and write their kinds whether it is declarative, imperative, interrogative and exclamatory. यानी कि हमें इन जो ये वाक्य दिए गए हैं, सेंटेंसेस दिए गए हैं, इनको रीड करके, इनको पढ़ के इनके प्रकार लिखने हैं, यानी कौन सा वाक्य किस सेंटेंस का यानी किस प्रकार का है।
डिक्लेरेटिव है, इम्परेटिव है, इंटरोगेटिव है या एक्सक्लेमेटरी है। तो हम इस, ये किस तरह के वाक्य हैं ये हम इसको पता लगा के हमें कंप्लीट करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वाला देखिए, Amit was present in the class yesterday. तो ये जो हमारा वाक्य है, जैसे कि मैंने बताया था, ये जो साधारण वाक्य होते हैं जिसको हम डिक्लेरेटिव वाक्य कहते हैं। तो Amit was present in the class yesterday, यानी कि अमित जो था वो यस्टरडे यानी कल क्लास में उपस्थित था। तो ये क्या हो गया, ये हमारा डिक्लेरेटिव वाक्य यानी साधारण वाक्य हो गया। नेक्स्ट है, alas I could do nothing for you, मुझे दुख है मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सका। तो ये क्या हो गया हमारा, ये एक्सक्लेमेटरी वाक्य हो गया, क्योंकि यहाँ भाव प्रकट हो रहा है, दुख का भाव प्रकट हो रहा है और ये वाला साइन भी लगा होता है। ये साइन जिसमें लगा होता है वो वाक्य एक्सक्लेमेटरी वाक्य होते हैं। इस वाक्य से भी आप इस वाक्य को पहचान सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, do cows have short tails, यानी कि आ, क्या गाय की छोटी पूंछ होती है। तो यानी कि जो डू दिया गया है, यानी जो हमारी हेल्पिंग वर्ब्स होती है जब वो आगे लगाई जाती है तो हाँ वाक्य कैसा हो जाता है, यानी इसमें क्वेश्चन किया जा रहा है और क्वेश्चन किसमें किया जाता है, इंटरोगेटिव वाक्य में। तो ये हमारा इंटरोगेटिव वाक्य हो गया। नेक्स्ट है फोर्थ, दे लाइक्स एप्पल। तो इसका जो लिखा हुआ है दे लाइक्स एप्पल, उन्हें सेब पसंद है। तो इस तरह का वाक्य कैसा है हमारा, ये सिंपल वाक्य है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखिए, लर्न योर लेसन नाउ. तो ये जो हमारा वाक्य है इसमें क्या हो रहा है कि इसमें जो हमारा है इसमें लर्न योर लेसन नाउ यानी कि अभी अपना पाठ याद करो। तो इसका मतलब क्या हो रहा है इसमें, जैसे कि हमने बताया था जो इम्परेटिव वाक्य होते हैं उनमें कमांड यानी कि आदेश दिया जाता है, एडवाइस दी जाती है और रिक्वेस्ट की जाती है। तो इसमें क्या हो रहा है, लर्न योर लेसन नाउ, अभी अपना पाठ याद करो। तो इसमें क्या किया जा, ऑर्डर दिया जा रहा है। तो ये हमारा इम्परेटिव वाक्य हो गया। नेक्स्ट है, put this book on my table, यह किताब मेरी बुक टेबल पर रख दो। तो ये कैसा हो गया, इसमें क्या किया गया, आदेश दिया गया। तो ये भी कैसा हो गया, इम्परेटिव वाक्य हो गया। समझ आ गया होगा आप लोगों को। नेक्स्ट है, look at the picture given below and write all four types of sentence to describe the pictures. यानी कि आपको ये पिक्चर्स जो इसमें दी गई है, इस पिक्चर्स को देखकर वाक्य बनाने हैं, यानी कि इसमें क्या हो रहा है। कोई से भी इस पिक्चर को देखकर आपको कोई से भी वाक्य बनाने हैं। और कौन से वाक्य बनाते हैं, जो हमने चार सेंटेंसेस पढ़े हैं वो चारों ही इसमें यूज होने चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वाक्य बनाया मैंने, How she is pretty girl, यानी कि ये हमारा जो इस तरह का जो ये मार्क लगा हुआ है और हाउ यानी कि वाव, मतलब wow she, she is a pretty girl, मतलब हम लोग कभी कभार आश्चर्यचकित हो जाते हैं तो हम बोलते हैं वाह कितने, अ, मतलब सुंदर लड़की है। तो इस तरह से ये वाक्य हमारा जो हो गया ये हो गया एक्सक्लेमेटरी वाक्य। नेक्स्ट है मुकेश हैज़ अ, बास्केट, मुकेश के पास एक, अ, टोकरी है, तो ये कैसा हो गया हमारा साधारण वाक्य हो गया। नेक्स्ट है please give me your balloon, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, इसमें हम, अ, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो ये हमारा कैसा वाक्य हो गया, ये हो गया इम्परेटिव वाक्य। नेक्स्ट है we should do our work, यानी कि हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए, तो ये क्या हो गया, अगर हम यही किसी और को बोलें कि you should do your work, तो तुम्हें अपना काम खुद करना चाहिए, तो ये क्या एक एडवाइस दी जा रही है, तो ये भी इम्परेटिव हो गया। नेक्स्ट है what is this in the basket, यानी कि इस टोकरी में क्या है, तो ये कैसा हो गया हमारा इंटरोगेटिव वाक्य। नेक्स्ट है how so beautiful balloon is, तो ये भी हमारा किस तरह का वाक्य हो गया, ये भी हमारा इसमें भी एक भाव प्रकट हो रहा है, तो ये भी हमारा एक्सक्लेमेटरी वाक्य हो गया। नेक्स्ट है there are many shops in the market, यानी कि ये जो दिख रहा है आपको इसमें इस तरह का हमने एक सिंपल वाक्य बनाया है जिसमें लिखा है there are many shops in the market, यानी मार्केट में बहुत सी दुकानें थी हैं। नेक्स्ट है she is eating ice cream मार <clears throat> हाँ she is eating ice cream, वह आइसक्रीम खा रही है, तो ये कैसा हो गया, ये भी हमारा सिंपल वाक्य हो गया। नेक्स्ट है why are you going to market, तुम मार्केट यानी तुम बाजार क्यों जा रहे हो, तो ये कैसा वाक्य होगा, यह हमारा जी इंटरोगेटिव वाक्य हो गया। तो ये जो मैंने आपको exercise पूरी कंप्लीट करवाई है, ये आप अच्छे से देखिएगा, इसके नोट्स बनाइएगा और इसको कंप्लीट करिए और समझिए। इसी के साथ thank you, that's all.